Hello everyone, welcome back to another video. तो ये वीडियो है आप में से कई लोगों के क्वेश्चन है कि वीज़ा नहीं है, सबको पता है देखिए कि प्रोसेसिंग डिले चल रहा है, बहुत से एप्लीकेंट है जो उनको साठ दिन से ऊपर भी हो चुका है। रिसेंट प्रोसेसिंग टाइम जो ऑनलाइन लिखा मैंने वैसे एक वीडियो बना दी, आपने नहीं देखी तो उसको चेक कर लो। और ये वीडियो स्पेशली रहेगी क्योंकि बहुत से लोगों ने जो ट्रैवल प्लान थे वो एक डेट बनाई थी कि एक जून से दस जून का ट्रैवल प्लान है, या कईयों के मई एंड के आसपास था, किसी के बहन भाई का बर्थडे था, किसी की मैरिज थी। तो अब आप में से क्वेश्चन ये मन में आएगा ही कि अब वो रीज़न तो जा चुका है, तो अब एम्बेसी कहीं वीज़ा रिफ्यूज़ ना कर दे ये रीज़न दे के कि आपका जो ट्रैवल प्लान था या आपका जो रीज़न था वो तो ख़त्म हो गया, कि बर्थडे था वो तो निकल गया, मैरिज थी वो तो चली गई। तो देखिए ये वाली वीडियो में मैं आपको इसका आंसर दूंगा डिटेल में, और आपको क्या कुछ अपडेट करना चाहिए वो भी थोड़ा सा मैं आपको हिंट दे दूंगा, एंड तक देख लेना वीडियो को। तो सबसे पहले मैं बता दूं कि यस, ऐसा बहुत से एप्लीकेंट के साथ हुआ है कि उनका जो रिज़ल्ट है एम्बेसी की तरफ से डिले रहा। अब आपकी तो इसमें कोई गलती नहीं है, आप में तो महीना दो महीने पहले लगाया होगा, तो प्रोसेसिंग डिले तो एम्बेसी के एंड से है। तो इस खुद के वो डिले को लेके आपको वीज़ा रिफ्यूज़ल नहीं दे सकते कि भाई आपका प्लान चला गया तो अब हम आपको वीज़ा नहीं देंगे। तो मैं आपको प्रैक्टिकली बताता हूँ होता क्या है। जो तो केस होते हैं इनविटेशन वाले, अगर किसी का बर्थडे चला गया तो आप सिर्फ बर्थडे मनाने नहीं जा रहे थे, आप उनसे मिलने भी जा रहे थे, तो आपका तो ये भी रीज़न था ना कि हाँ फैमिली मेम्बर को मिलने भी जा रहे हो, तो इसीलिए वो आपका वीज़ा रिफ्यूज़ नहीं कर सकते इस ग्राउंड के ऊपर। तो मैरिज थी किसी की, वो निकल चुकी है, तो ऐसा कई केसेस में हुआ है, और आप में से कई ऐसे वीडियो देख भी रहे होंगे उनके साथ भी हुआ होगा कि वो रीज़न निकलने के बाद आपको वीज़ा मिला है। तो मतलब हाई कमीशन अगर आपका प्लान निकल चुका है तो उसके बाद वीज़ा देगा, जहां आपसे नया प्लान मांग रहे, वैसे नहीं मांग रहे। तो आपका डाउट करना कि वो रिज़ल्ट नहीं देंगे, नेगेटिव रिज़ल्ट दे देंगे, तो ये गलत है, वो आपको रिज़ल्ट पॉजिटिव दे सकते हैं। ये था इनविटेशन वालों का, कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी आपको। तो फिर एक होते हैं जो होटल पे जा रहे हैं कि आपकी होटल बुकिंग स्टार्ट हो रही थी फर्स्ट ऑफ जून से, जहाँ अभी आने वाले टाइम में स्टार्ट होने वाली है। देखिए ऑल ऑफ सडन तो मैं नहीं कहूँगा कि कुछ उस पर ज़्यादा आपको अपडेट करने की ज़रूरत है, कोई नहीं भी अपडेट करो कोई दिक्कत नहीं आएगी, बट स्टिल अगर आप कुछ कर सकते हैं उसमें ऐड ऑन करना चाहते हैं तो आप क्या करो कि जो आपकी बुकिंग है कंफर्मेशन, उसको महीना और एक्सटेंड के बाद की डेट डाल के आप नया लगा सकते हो। अगर आप चाहते हो तो आप ऐसा कर सकते हो, बट वो डायरेक्ट कभी भी वीज़ा रिफ्यूज़ नहीं करेंगे इस ग्राउंड के ऊपर। मैंने कोई नहीं देखा वीज़ा रिफ्यूज़ल कि जिस पे लिखा हो कि आपका पर्पज़ निकल चुका है, अब आपके आने की कोई ज़रूरत नहीं। हाँ, कनाडा में कई बार ऐसी चीज़ें होती हैं, बट ऑस्ट्रेलिया हाई कमीशन से मैंने अभी तक नहीं देखा। सो किसी के साथ ऐसा हुआ है तो वो कमेंट में मेंशन करके बाकियों को गाइड कर सकता है जी ये चीज़ हुई थी, बट मुझे लगता नहीं है कि ऐसा आएगा, क्योंकि कोविड से पहले भी कुछ केस लगे थे, तब आ, मेरे ध्यान में है एक एप्लीकेंट था मेरे नोन में, आ, उसके भाई की शादी थी तो उनकी फ़ाइल लगी थी कोविड से पहले। तो आप शायद कहीं बिलीव ना करें इस चीज़ को, उनका रिज़ल्ट आया ये अब दोबारा से जब प्रोसेसिंग स्टार्ट हुई थी ना फेब के आसपास, तब रिज़ल्ट आया। मेरे हिसाब से डेढ़ साल बाद रिज़ल्ट आया, कोई डॉक्यूमेंट नहीं मांगा और वीज़ा मिला, जबकि मैरिज निकले हुए भी साल से ऊपर का टाइम हो चुका था। तो अब ये चीज़ें हैं कि हाई कमीशन समझता है, वो अगर प्रोसेसिंग डिले उनके एंड से है तो इस बिहाफ के ऊपर वीज़ा रिफ्यूज़ नहीं करते। सो इतनी कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आपके रिज़ल्ट वैसे प्रोसेसिंग में पड़े हुए हैं, डिले चल रहे हैं, वैसे आप अकेले नहीं हो। पहले तो मैं ये बता दूँ, साठ दिन हो गए, सत्तर दिन हो गए, अस्सी दिन हो गए, नब्बे दिन हो गए लोगों को। कईयों ने तो दिसंबर बीस सौ इक्कीस में फ़ाइल लगाई हुई थी, कईयों ने उससे भी पहले के लगाई हुई है। तो अब इस पर कुछ कर नहीं सकते ज़्यादा। जिसका अर्जेंट है, मैं बार बार कहता हूँ कि आप प्रायोरिटी सर्विस ले लो विड्रॉ करने के बाद अगर अर्जेंट है, नहीं तो अभी तो देखो कुछ कर नहीं सकते ज़्यादा इसमें, जस्ट वेट एंड वॉच है। और अभी रिजल्ट आने स्टार्ट तो हुए हैं लेकिन प्रोसेसिंग टाइम बढ़ गया है, तो मतलब कि प्रोसेसिंग डिले तो अभी आने वाले कुछ महीने और रहेगा। तो बस तीन महीने चार महीने पहले फाइल लगानी स्टार्ट कर लो जिन्होंने नॉर्मल में लगानी है, नहीं तो फिर प्रायोरिटी सर्विस आप परचेज कर सकते हो अगर आपके पास वो स्पेंडिंग की लिमिट है, लेकिन उसका वीज़ा आउटकम पे ज़्यादा कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा अगर आपको लगता है कि उससे वीज़ा आ जाएगा, तो ये भी सही नहीं है। सो और ऐसी वीडियो के लिए और डाउट के लिए आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं, वीडियो देखते रहें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। अगली वीडियो लेके जल्दी हाजिर होंगे। आज के लिए इतना ही दोस्तों, बाय बाय।